उधारन चवुदा बारा मजदूर एक दिवार को नौ दिन में प्रति दिन आठ घंटा काम करके बना सकते हैं उसी दिवार को चोबीस मजदूर प्रति दिन छे घंटे काम करके कितने दिन में बना लेंगे हल मजदूरों की संख्या वा कार्य पूर्ण करने में लगा समय एक दूसरे के व्यूत्क्रमनपाती होता है दिवार बनाने में 12 मजदूर 12 मजदूरों को 9 दिन गुणा 8 घंटे बराबर 72 घंटे समय लगता है तो हमारे पास सबसे पहले 12 मजदूरों की संख्या जो होती है वो एक कार को 72 घंटों में पूर्ण करते है इसी प्रकार आगे यदी मजदूरों की संख्या बढ़ा कर 24 कर दे अब यहां 12 की जगा मजदूरों की संख्या को डबल दुगना कर देंगे 24 कर देंगे तो यदि मजदूरों की संख्या बढ़ा कर 24 कर दे तथा कार करने का समय घटा कर प्रति दिन 6 घंटे कर दे और माना एक्स दिन में दिवार पूर्ण हो जाती है तो 24 मजदूरों को 6 घंटे गुड़ा एक्स दिन बराबर 6 घंटे लगेंगे तो यहाँ पर हमारे पास 24 मजदूर जो है वो उसी समानकार को 6 घंटों में पूर्ण करेंगे अब आगे देखते हैं चुकि दोनों परिस्थिती में काम पूरा हुआ है अता यह समय की गढ़ना वो मजदूरों की संख्या के विद्क्रमन पाती है जिसे हम निम्न इस प्रकार विद्क्रमन पाती संबन्द के रूप में लिख सकते हैं मजदूरों की संख्या मजदूरों की संख्या अनुपात पुना मजदूरों की संख्या की संख्या समान अनुपात समय जो की घंटों में है अनुपात समय पुना ये भी घंटों में है मजदूरों की संख्या अनुपात मजदूरों की संख्या समान अनुपात समय मजदूरों की संख्या 12 है पहले स्थिती में और फिर मजदूरों की संख्या दूसरे स्थिती में 24 है समान अनुपात 12 मजदूर जो है इस काम को 72 घंटों में पूर्ण कर रहे है और दूसरी स्थिती में 24 मजदूर है जमान काम को 6 घंटों में पूर्ण कर रहे है यहां मजदूरों की संख्या और उस पर किया गया कार पर लगा समय व्युत कराम मनुपाती विच्रण है इसलिए हम इसे लिखेंगे 12, 12 बटा 24 बराबर 6X बटा 72 या इसे हम लिखेंगे तिरियक गुणा करेंगे जब हम इसे तो हमें मिलेंगा 72 को जब हम गुणा करेंगे 12 से तो 12 गुणित 72 बराबर 24 को अपन तीरिया गुणा करेंगे तो 6x गुणा 24 या x बराबर 12 गुणित 72 भटा परक्षानतर करेंगे 6 और 24 को तो 6 गुणा 24 उसी तरह से हम यहां पर इसको काटेंगे तो 12 गुणा 24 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 करेंगे अता प्रति दिन कार करने का समय आठ घंटा से घटा कर छे घंटा करने पर वह मजदूरों की संख्या 12 से बढ़ा कर 24 करने पर दिवार बनाने में 6 दिन का समय लगेंगा जब 12 मजदूर एक दिवार को 72 घंटों में पूर्ण कर रहे थे तो अब 24 मजदूर इसी दिव कार को बनाने में 6 घंटे में ये कार पूर्ण करेंगे यह इस प्रश्ण का हल होगा उधारन पंद्रा 200 CFL बल्बों को 6 दिन तक 4 घंटे प्रति दिन जलाय जाने पर विध्यूत वय 40 रुपय आता है बताईए 48 रुपय के वय पर 15 दिन तक 3 घंटे प्रति दिन के हिसाब से कितने CFL बल्ब जलाय जा सकते हैं हल माना 48 रुपय के कुल वय पर 15 दिन तक 3 घंटे प्रति दिन के हिसाब से XCFL बल्ब जलाय जा सकते हैं पहली सिति में दिया है कि एक बल्ब 4 घंटे प्रति दिन के हिसाब से 6 दिन जलता है एक बल्ब के जलने का कुल समय 6 गुणा 4 बराबर 24 घंटे तो 200 बल्ब के जलने का कुल समय 200 गुणित 24 घंटे तो सबसे पहले हम यहाँ पे बल्बों के जलने का समय जो हो जाएगा वो 200 गुणित 24 घंटे यह है पहली स्थिती में और जिसका जो व्य है इसका जो व्य है वहाँ 40 रुपए है इसी तरह दूसरी स्थिती में 15 दिन तक 3 घंटे प्रति दिन के हिसाब से X बल्ब के जलने का कुल समय एक्स गुणा 15 गुणा 3 बराबर 45 एक्स घंटे तो दूसरी स्थिती में 45 एक्स घंटे होगा यहाँ पे इसका जो व्य है वह प्रेश ननुसार 48 रुपए है यहाँ जैसे जैसे बल्ब जलने का समय बढ़ेंगा विध्युत व्य भी बढ़ेंगा यानि यह समानुन पाती है यहाँ बल्बो के जलने का समय घंटों में पहली स्थिती में 200 गुणित 24 बल्ब जो है उसका जो विध्युत वढ़े 40 रुपए है और 45 एक्स बल्बो का जलने जलने के लिए 45 गंटों में इसका जो व्य है विध्युत वै 48 रुपए है तब हम इसे लिखेंगे 200 बल्ब जलने का कुल समय अनुपात कुल विध्युत वे अनुपात एक्स बल्ब जलने का कुल समय कुल समय अनुपात कुल वे यहां देखिए 200 बल्ब जलने का कुल समय हमारे पास 200 गुणित 24 है तो हम यहां लिखेंगे 200 गुणा 24 अनुपात कुल विध्युत वे यहां पर इसका 40 रुपए है तो यह 40 और यहां पर समाना नुपात है तो समाना नुपात में समाना नुपात एक्स बल्ब जलने का कुल समय जो है वह 45 एक्स है अनुपात इसका कुल वे 48 रुपए है अब इसे हम बटे में लिखेंगे तो 200 गुणित 24 बटा 40 बराबर 45 एक्स बटा 48 या एक्स बराबर 200 गुणा 24 तीर्या गुणा करेंगे तो गुणा 48 बटा 45 इसका पक्षांतर करेंगे तो 45 गुणा 40 और इसको जब हम हल करेंगे तो इसका एक्स कमान हमें प्राप्त होंगा 128 अता हम यह कह सकते हैं कि 148 रुपए के विद्यूत खर्च पर 15 दिन तक 3 गंटे प्रति दिन के हिसाब से एक्स बराबर 48 बल्ब जलाए जा सकते हैं तो कुल बल्ब जो है हमारे 128 बल्ब जो है वो जलाए जा सकते हैं यह इस प्रश्न का हल होगा